समाचार मा सौथी पहला वाद करेशूं आजे राजसभा मा रजुथायला नागरिकता संशोधन बिलनी हाल दिवस भरनी चर्चाबाद तेना पर मतदान चाली रहूँ छे सीधा जे ये राजसभा आम तो राजसभा मा कुल 24-472 छे बिल पसार करावा 101 मत नी जरूर छे भाजब पासे 30 अने एंडियनी बात करिये तो संख्या चोराण उपरते नी जाये छे आउप्रांत मनोनीत संशादोनी संख्या बार छे जमाग्यार संशादोना समर्थन नो दावो थाई रहूँ छे आउप्रांत AIA DMK ना अग्यार संशादो प्रांत बीजू जंता दलना साथ संशादोनू पण बिलने समर्थन छे तो सरकारने YSRCP ना बैसांशादोनू पण समर्थन मले उचे तो आगाओ अमीत शाहे बिल पर चर्चानो जवाब आपता कहू हतु के कॉंग्रेस ना नेताओना निवेदनो पाकिस्तानी नेताओना निवेदन जिवाच है आगाओ बिल रजु करती वखते तेमन कहू हतु के देश ना मुस्लीमों आ बिल थी डर्वानी जरूर न थी पाकिस्तान के प्रदान मंत्री का बायान देख लिजिए और आज के कॉंग्रेस के नेताओ के बायान देख लिजिए दोनों जिवेदने जे प्रकारे अमीत शाहे बिल नी चर्चा दर्मियान बांगलादेश नो उलेक करे ओ तैने लेन बांगलादेश तैने सामे वांधो उठावेऊ चे बीजी तरफ चर्चा दर्मियान विपक्ष आ बिल नो विरोत करता कहू के सरकार्या बिल मा बंधार अन्ना धजागरा उडाड़ा चे कॉंग्रेस, त्रूनमुल कॉंग्रेस, समाजवादी पार्टी, बहुजन समाजवादी पार्टी अने डाबेरी पक्षोय आ बिल नो विरोत करें जरेके AIA-DM के बीजू जनतादर अने JUA समर्थन करें गांधी जी केवल उनका चश्मा विग्यापन के लिए नहीं और उनका नाम नहीं, मेरा अग्रे है, उनके चश्मे से हिंदोस्तान को देखो, समाज को देखो, मानवता को देखो अगर पाकिस्तान की भाषा हमको पसे नहीं है, तो हमारी इतने मद्बूत सरकार है, पाकिस्तान को ख़तम करो अगर पास हो जाता है तो इसके बाद इसका टेस्ट होगा आर्टिकल 14 का टेस्ट होगा आर्टिकल 21 का टेस्ट होगा और प्रेम वरकर्स क्यों बनाए गिया इसको सेक्लरिस वर्ट क्यों आए ग乐 बार बार कहा गिया मन्य ग्रीमंत्री जी की और से के अनर्सी अलग है सीए भी अलग है नहीं सावा अलग नहीं है अनर्सी में पैदा हुई दिक्कतों ने आपको प्रेरित किया कि एक ऐसा बिल लेके आओ कि अपनी कमजोरियों को छुपा लो उसमें केवल हिंदू और मुस्लिम का ही एक भेदबाव था ये दरिश्टेकों रखना ये बहुत संकुचित होगा ये बिल कुल गलत होगा इस बिल का जो लाने का तरीका है सर इसमें सीधा एक क्यमनेटी जिससे मैं भी आता हूं σर मुसलिम क्यमनेटी को टार्गेट किया रह और आपने ये भी कहा कि करोड़ों लोग एक नए सवेरे को कल देखेंगे मैं आपसे ये भी इलतिजा करना चाहता हूं कि लाखों लोग की रात खतम नहीं होगी ये काली रात खतम नहीं होगी जो बंगला देश की प्रधान मंत्री हैं उनके साथ मीटिंग करके हमारे प्रधान मंत्री जी ने कहा कि एनर्सी विल नॉट इंपैक्ट बंगला देश एनर्सी बंगला देश पर कोई प्रभाव नहीं डालेगा दूसरा बयान है विदेश मंत्री जी का ये बयान इनका है मानिवार 20 अगस्त का धाका बांगलादेश में विदेश मंत्री जी ने कहा एस जैसंकर जी ने कि NRC जो है वो हमारा इंटर्नल मैटर है आंतरिक मामला है आप कहते हैं घुस पैठियों को भगाएंगे आज भी हमारे सिख प्रा बहरले कंट्री से आ रहे हैं आप रूज खबरे सुनते हैं इसलिए मैं कहना चाहता हूँ काट ओफ डेट जे भी क्लैरिफिकेशन दे कि जो आज आ रहे हैं उनका क्या बरह है तो आब इलने लेने अम्दवाद मा चंडोला तड़ा अविस्तार मा रहता बांगलादेशी मूलना लोको चिंता माचे बीबीसी ये तेमनी व्यथा सामड़ी तो हार देश वाला तो ऐसा नहीं बलता है ज़े हिंदू नहीं रिय सकता है तो ये सरकर ऐसा क्यों बलता है तो आसाम मा हिंसक प्रदर्शनों थाई रहा अचे त्रिपूरा मपड़ाई और विरोध ये था वच्च आतमाम विगतों पर थोड़ी बार पहला अजमाही तियापी बीबीसी माटे वरिस्ट समवादाता रवी प्रकाश ब्ली मंत्री अमीद साह ने राजिस्वाद में जब आज नागरिक्टा संसुदन विद्यक पेस किया तो उन्हें सायदी अंदाजा रहा हो कि प्रवत्र के राजियों में इसका कितना बड़ा असर पढने वाला है असम् त्रिपूरा मेगाले और इस समित तमाम राजियों में लोग विरोध कर रहे हैं गोहाटी में तो सबसे ज़्यादा विरोध हुआ है गोहाटी सी लॉंग रोड के जिस फ्राइवर्ट पे मैं खड़ा हूं या थोड़े ही दिर पहले लोगों ने बड़ा विरोध प्रप्र संस्क्रिती उनकी भासा उनकी अस्मिता को खत्राई से होगा क्योंकि वह अपने ही राजी में संक्यक हो जाएंगे लिहांजा विभिन चात्र संगटनों ने इसका विरोध करना सुरू कर दिया है और कल तक का जो बंद था और नौर्ट इस स्टुडेंट और नेसू है उसन से सो बच्चे कहीं से सवा सो कहीं दो सो कहीं चार सो और बच्चे निकलकर इसका विरोध कर रहें कि आखिर सरकार जबरदस्ती कैप क्यों थोपना चाहती है उनके उपर वहाला महत्वपूर्ण समाचारा बिलने सिलेक्ट कमीटी मा मोकलवा माटे जे मतदान थाई रहे उहतू तेमा भाजा पे तैनों विरोध करेओ अने बिल सिलेक्ट कमीटी मा नहीं जाए तो वदू अपडेट साथे परत परीशू हाल समय था ओचे एक ब्रेक ना विरामबाद BBC समाचार मा आपनों स्वागत होंचू कल्पनाशा अने आवे वाद करेशू गुजरात नी सतर वर्ष पहला जे घटना मा कुल एक हजार लोकोना मौत थाया हता तेनी तपास माटे रचायला तपास पंचना रिपोर्ट नो बीजो भाग आजे बिधान सभा मा रजू करवा मा आवे उचे के गोधरागान बात थायला तो फानो पहला नियोजीत कावत रू नोहता अन रिपोर्ट मा नरिंद्र मोधी ने क्लीन चीट अपाई छे साथिज प्रदीपसी है जणाव्यू छे के त्रोन पोलिस अधिकारियों आर्बी श्रीकुमार संजीव भट अने राहुल शर्मानी भूमी का नकारात्मक रही हती तो सांबड़िये गुजरात ना गुरू राज्य मंत्री प्रदीपसी जाड़े जाए पत्रकार परिश्रत मां शूंकई हुगतु गुद्राकांड बाद राज्य भर्मा थैला तोफानो एक कोई पूर्व आयोजीत कावत रू नहतु जस्तिस नानावटी औने महता तपासपंच दुवारा मानिय मुख्यमंत्री तरीके नरेंद्रभई मोदी औने हाल्ला देशना प्रदान मंत्री स्री नरेंद्रभई मोदी ने अमना साथियों ने क्लीन चीट अपवामा आवी छे तो आबाजू जाकिया जाफ्री ना पुत्र तन्वीर जाफ्री ये बीबीसी गुजराती साथे निवाच्चीत मा तापासपंचे नरेंद्र मोदी ने आपेली क्लीन चीट नो कोईज मतलब ना होवानू कहुँ हतू आवाडी साथा कमिशन थी एलो कोई एनी रिपोर्ट काम तो लाग सेज कि अधार ने खास सुप्रीम कोट ने रिपोर्ट उपर चे ने जराओ पर मोटा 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 विक्रिवा बंता वाप्या चे के अमा गुनेगार सामी तरह से के एटला एंडर पुराव चे बेहजार लोकों नी लोकों ये जान गुमावाला बेहजार थी बजारे नाना कि मैं मारा पिताजी पढ़ाता है मां एमां साथे केटलू घरू खरू खराब पर थेलू चोकरियों साथे इमां बिल की इस बावन दापने जाने एच्छे ते बदू बदू थेलू तो आपने आपकेस लड़ी ने ने माजे सामील चे इंकूडिंग नेरेजर मोदी अरे न नौ कला क्यम लगावया मांगयों चे जवाब ये जवाब माचे नहीं एले रिपोर्ट नू सु मिनिंग चे में बजे सड़की जे आज जवाब मानवाडी केमोशन मांगे तो रिपोर्ट में खबर पड़े कि आ रपार जरी बनाव माटे बनावी चे लोकों ने सज्जा कर रिपोर्ट मां आपेला ताराणों अने टिप पणियोंनी जो वाद करिये तो तेमा कहवायो चे के नरेंद्र मोदी ये गोध्रा मां जैईने ट्रेन ना डब्बा मां पुरावाओनों नाश करयो होवाना जे आरोपो लागया हता ते पाया विहोना होवानों उल्लेक छे ज तेमनी नकारातमक भुमीका होवानी पन टिप पनी कराई छे रिपोर्ट मां राज्यना कोई पन जे ततकालीन मंत्री ओ छे तेमना द्वारा उष्केलनी ना पूरावान नहीं मले आनू पन कहवायो चे वधुमा आ घटनानी जो वाद करिये आकारेवाही अंगे पन चे जो कराये लो आर रिपोर्ट शू महत्वरा आखे छे नरोड़ा पार्टी अविस्तार मा रहता आवाज कितला को लोकोनी बात सांभड़वा पहुंचिया बीबीसी सवाद दाता रोक्सी गागडेकर छारा तो बिट था कोन किते हमारे जवाँ जवां जवान बच्च्क मर गए घर के बेगार हो गए जिवान बीड़वड़़ा हो गई किते जवान आउड वड़़ा ओं तो करा कोन हमारी बेटियों को हमने वलतकार किया कहां से राड़ी क्लिंचीट मिल जाएगी यह तो तो मैं बोलता हूं अगर क्लीन चीट मिल जाएगी तो यह हमारे साथ बहुत बड़ी नाइंसाप ही है यह बहुत सरासर गलत है। इनकी चाल है कि बहुत सरे लोगों को जो इनको छोड़ दिया जा रहा है और क्रीन चीट मिल जा रही है वज़े क्या है वज़े क्या है आपका हुकूमत है आपके पास में पावर है ताकत है तो आप कुछ भी कर लिजेगा इंसानियत नाम की कोई चीज होनी चाहिए। अमारे मोडी जी जो आए जब से इस राजिगारी पर बैसे तब से एसा वाचान तैयार करा है कि ना कोई एक दूसरे से बात करता है ना इक दूसरे से मिलता रहता है। तो आतरे आ लोकों जे छे एक खुश न थी। एमनू क्यों छे के आजे रिपोर्ट छे ना कारणे एमने फरी थी एक वकरते भी लागनी थाई रही छे के एमनी साथे न्याई न थी थाई रही। रोक्सी गागडेकर चारा बीबीसी नियूज एम दबार। पंचना रिपोर्ट मा जे ततकालीन पोलिस अधीकारियोंनी नकारात्मक भूमीकानी वाच्छे तेमाने एक आर्बी श्रीकुमार साथे बीबीसी समवाद दाता तेजस वैद्य वाच्चीत करी आर्बी श्रीकुमारे पांच वर्ष थी सरकारे रिपोर्ट जाहेर न कर्यो ते मामले हाइक कौट मा अर्जी करी हती तैमने शूंका हूँ सामभडिये वो बिलकुल पक्षवादी इन्वेस्टिकेशन है जो सिर्फ ये नानावदी कमिशन और खास इन्वेस्टिकेशन स्पेशल इन्वेस्टिकेशन टीम दोनों ये मोधी साफ का डिफेंस लायर तरीके काम क्या है वो मोधी साफ का डिफेंस वाला और मोधी साफ ने मोधी सरकार का डिफेंस के लिए जितना एविडेंस प्रोजेक्ट कर सकते हैं इतना एविडेंस लाना सकते हैं वो लाना चाहिए ऐसे लाया है इसलिए नदीर चाहिए जाया है ये सेटी का जो कन्विक्शन है ना वो फील् जनावटी कमीशन ने कुल 24 एक्स्टेंशन मलया हता अने बार वर्ष सुधी अहीं तपास चालू रही हती कमीशन नी काम करवानी पद्धती अने तेना रिपोर्ट ने लईने घणालों कोई नाराजगी व्यक्ते करी हती मामले भाज़पे प्रतिक्रिय आपता कहुँछे के नरेंद्र मोदी ने बदनाम करवा माटे कॉंग्रेस अने किटलाग बिन सरकारी संगठ हनोंनू कावत रू तपास पंचना आ रिपोर्ट मा उजागर थाई गयुछे अमे तमने जनावी देए के नागरिकता संशोधन बिल ने लईने दिवस भरनी चर्चा बाद हवे राज़े सभा मा तेना पर मतदान चाली रहूँछे शिवसानाय मतदान पहला वोकाउट कर्यू जोके सिलक कमीटी मा आबिल मोकलवाना विपक्ष ना प्रस्ताव नो छेद पन उड़ी गयू हाला चर्चा दर्म्यान जे चव जेटला संशोधन आव्याचे तेना पर मतदान चालू छे दर्म्यान टी एमसी नुश्रंशोधन पन बहु मती थी रद करवा मा आबिलू हाल रुकाईशू एक ब्रेक माटे ब्रिटन नी नवी सरकार पासे थी शूँचे भारतिया मूलना शिखोनी अपिक्ष अने वेस्ट मैनेजमेंट न उत्तम मुदाहरन बने उस्लोवेनिया लाइए एक विराम विराम बात परी एक वार आपनू उसपागत बीबीसी समाचार मा हूँचू कल्पना श्रा हवे जोई ये बीबीसी राउंड अप जमाचे विश्ट्वना अन्य समाचार संक्षित मा चीन ना नागरीक नेताये बेहजार सत्तर मा रोहिंग्या मुस्लिमों सामें म्यानमार सैन्य चलावेला क्रूर अभियानना आरोपो मामले व्यक्तिगत रीतें बचाव करवानू पसंद कर्यू ओंग सान्सूखी ये रोहिंग्या मुस्लिमों नी हत्या अने सामोहिक विस्थापन माटे कारण भूत गणावेया आजादीनी माग करता चरम पंतियों ने तेमने कहू के मानव अधिकार उलंगनना तमाम मामलाओनी तपास चाली रही छे आंत राष्ट्री अदालत मा वधूमा तेमने शूं कहू सामभडिये राजेरेक एवा भागमा के जयां खुबत सक्री रिते तपास चाली रही होय फरियाद नी सुनावनी थई रही होय जो खोटा क्रुत्य मा सामिल होय एवा सैनीको ने सजा कराई त्या नर्सहान नो उद्देश पार पाड़ी शकाए खरो अही बधीज वात सेना ना सभ्योनी आसपास फरी रही शे परन्त हूं खातरी आप पुछू कि आने लईने योग्या पगला जरूर्थी लेवाशे एवा नागरी को सामे पड़ जिवा प्रकार ना गुणा मा शामिल हता होंकोंग पोलीस नी भुमीका नी तपास न मामला मां सलाकार नी भुमीका वाली एक विदेशी निश्वनातो नी पैनल पद छोड़ी रही चे लोक्षाही नी तर्फेण मा थायेला हालना विरोध प्रदर्शनों दर्म्यान पोलीस आचरेला बढ़ प्रयोग ना मामलाव मां पोलीस कर्मचारियों नी जवाबदारी नक्की करवानी सत्ता पोलीस चोकी पास से न होवानी तेमन परियाद करी न्यूजर्सी ना एक बजार मा बै बंदुगधारियों अच्चा नकच गोली बार शरू करी दिदो हतो अधिकारियों नू कहवू छे के घणा कल्ला को सुधी चालेला गोली बार मा छो लोको ना मौत थाया चे त्रण घायल थाया चे नुरुतकों मा एक पोलिस डिटेक्टिव, बै श्रंकास्पद बंदुगधारी अने त्रोण स्थानी को छे अधिकारियों नू मानभू छे क्या चरम पंती हुमलो न थी ब्रिटन मा आवतिकाले सामान चूटनी माटे मतदान छे ब्रेक्जिट मामले मड़ा घाट नहीं उकेलाता ब्रिटन ना बड़ा प्रदान बॉरिस जॉन्सन ने वहला चूटनी नू आहवान कर्यू हतू 2015 पछी ब्रिटननी जनता त्री जी बार मतदान करवा जही रही छे आ मुकाबलो चे कंजर्वेटिव पार्टी ना नेता बॉरिस जॉन्सन आने लेबर पार्टी ना नेता जेरेमी कॉर्बिन बच्चे जो के ब्रिटननी आ चूटनी मा काश्मीर ने जलिया वाला बाग हत्याकांड पन प्रचार ना मुद्द रहा अगाउ लेबर पार्टी ये काश्मीर मा कलम 370 लागू करवा मामले नाराजगी प्रदर्शित करी हती जैना कारणे निंदा थता लेबर पार्टी ये चूटनी धंडेरा मा शामिल कर्यों जलिया वाला हत्याकांड नों मुद्द आने कहू के आउपचारीक माफी मागवा मा आउश्या प्रकार नू वचन पायू ब्रिटन मा वस्ता श्रीक समुदायना लोको माटे ब्रिटन सरकार माफी मागे तेके माटलू महत्वनू छे समझ ये BBC संभादाता जुबेर एहवन ना आ रिपोर्ट मा वीर अमर जी तेनों जन्म ब्रिटन मा थेयो परन्तो तेमनों दिल आजे पन हिंदूस्तान माटे धरके छे मारा पुर्वजो भारत थी छे अने मारे माटे आम हत्वनू छे भारत मा जी अत्याचार थाया तेना थी मने बहुत दुख थायूं हुमारी जातने पंजाबी शिक तरीके जोऊं छूं व्यावसाये तेओ ट्रेड यूइनिस्ट छे तेमनी जिन्गीनों मिशन छे जलियावाला बाग हत्याकान माटे ब्रिटिस सरकार थी माफी नी माग माटे जुंबिश चलावी अमारी ब्याय मांगो छे एक जलियावाला बाग हत्याकान माटे माफी आने बीजू ब्रिटन नी स्कुलना अभ्यासक्राम मां बदलाव करवो लेबर पार्टी ये पोताना चुटनी घोशना पत्रे मां दावो करियो छे के जो तेव चुटनी मां जीत्या तो जलिया वाला बाग नरसा हार माटे अउपचारी कृते माफी माक्षे अने स्थानी कभ्यासक्रम मां ब्रिटीश राजना अत्याचारों ने सामिल कराशे कहवाई छे के जलिया वाला बाग मां फायरिंग थी अंदाजे पंदर सो प्रदर्शनकारियों न मौत थाया आवर्शे एप्रिल मां अहत्याकानना सोवर्श पूर्ण थेया अप्रसंगे ब्रिटनी संसद मां एक सभानों आयोजन करायू हतू अन्या सभामां इंदू सेट पन हाजर रहा था ब्रिटिश इस्टैबलिश्मेंट के जो इंडियन्स थे वही थे एंपी थे लॉड्स थे और भी लेकिन जो यहां की गवर्णमेंट के नहीं थे ब्रिटन मा वस्ता मुटा भागना भारतियों इछे शे के जलिया वाला बाग माटे ब्रिटन सरकार माफी मागे जो के तेमने उलागे शे के माफी मागवानू आ वचन क्यांक चुटनी जुमलो बनीने न रही जाए अने हवे वात वेस्ट मैनेजमेंट नी एक तरफ बसो थी वधू देश न प्रतिनिदियों साथे मलीने कॉप 25 मा प्रुथवीयने पर्यावरन बच्चावा माटे शू करवू तेना पर विचारन करी रहा छे बीजी तरफ यूरोप नो एक देश स्लोवेनिया आए 20 वर्ष माई करी बतावियू छे जे अन्य देश माटे उदाहरन रूप छे जोई ये आर रिपोर्ट मा 20 वर्ष पहला स्लोवेनिया कच्रानो ढग गणातु अने आ आज नो न जारो अही कच्रा व्यवस्थापन मां मोटू परिवर्तना आवियू छे स्लोवेनिया नी राजधानी ल्यूबियाना मां सित्ते टकाजेटला कच्रानों पुना उपियोग थाए छे आ प्लास्टिक माटे छे आ कागण माटे आ ओर्गेनिक ने आ काचनो अही सामाने कच्रा माटे नू डस्ट बिन पण छे हवे तुमाने याद पर नथी क्यामे क्यारे रीसाइकलिंग शरू कर्यू स्थानिक लोको कच्रो ओछो करे ए माटे नो आगरह रखाय छे अने जो तेओ आवू न करी शके तो एस्तिती मा तेमने यूरो चुकावा बढ़े छे जोके खुली जग्यामा कच्रो फेकवानी तद्दन मनाई छे आछे ल्यूबियानामा कच्रा व्यवस्था पन माटे नी व्यवस्था अहीं कच्राने रीसाइकल करवा माँ आवे छे तेओ एक लाग सित्तेर हजार टन कच्रो मेडवे छे जे माथी विगटन क्षम कच्रा माथी तेओ खातर बनावे छे ज्यारे विगटन न थाई शके तेवा कच्राने अहीं छुट्टो पाडवा माँ आवे छे गणों कच्रो एवो हई छे के जे रीसाइकल करी शकाये छे अमें जमीन पर फैकवा माँ तो कच्रो पन एकत्रित करिये छे जो के ते मांड पांच टका जिटलो छे जैने अहीं लवाये छे अहीं आमें तेमाथी वैकल्पिक इंधन बनाविये छे आ केंद्र आवैकल्पिक इंधन ने एवी कंपनियोंने मोगले छे जेओ आश्मभूत इंधनने बदले तिनों उप्योग करे छे जेती कार्बन डायोकसाइड नों उत्सर्जन ओछुन थाय छे जुके हालमा तेओ स्वक खर्चे आ कंपनियोंने आ इंधन पूरुपाड़े छे ल्यूबियारा नों हवे पचीनों टागेट छे जीरो वेस्ट एटले के तेओ हवे कच्रों फेकायज नहीं तेओ हेतु राखी रहा छे आधिशामा हजुपण करवानू बाकी छे जुके तेननी आशर्वात बीजाओ माटे पन प्रेणा दाई छे आजे कार्टोनेस्ट केर्थिश निकलम निर्भयाना दोशीतोंने सजा मलवामा वितेला लामबा समय मामले गंभीर बनी छे आने हवे वात आवती काले बीबीसी समाचार मा शुँँ हसे खास देनी वातावरन मा आवी रहला जड़पी फेरफार नकाराने केवी रिते विश्वना सवती मोटा टापू ग्रिनलेंड मा हीम शीलाओ ओगली रही चे आज विश्वनों खास एखवाल बीबीसी समाचार मा शुँँ आवती काले रात्रे आट कल लाके आज माटे बसाट लोज शुँ आवती काले फरी मरिश्वात समाए